हाय गाइस, सो अगर आप लोग मेरे Rishikesh सीरीज़ को फॉलो कर रहे हो तो आपको पता होगा कि हम लोग Rishikesh पहुंच चुके हैं। एंड अब भी बारी है room tour देने की, because obviously मेरे चैनल पर ना जब भी हम ट्रैवल करते हैं तो आपको ऑलमोस्ट हर जगह के बेस्ट होटल्स का room tour मिल जाएगा। Because मैं जब भी ट्रैवल करती हूँ ना तो मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं स्टे के रिगार्डिंग सबको बता सकूँ, because stay में ना बहुत सारे लोगों को बहुत सारे ऑप्शंस एक्सप्लोर करने पड़ते हैं एंड कई बार हम गलती कर देते हैं तो दूसरे के एक्सपीरियंस से बहुत आराम से चीज़ें हो जाती हैं। सो, इस बार बारी है हमारे best hotel in Rishikesh की। एक्चुअली यहाँ का एक्सपीरियंस मेरा थोड़ा सा अलग है तो मैं आपके साथ वो भी शेयर करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं ना आपको room tour दे देती हूँ, एक एक चीज़ दिखा देती हूँ और शॉर्ट्स में भी शेयर कर दूंगी ताकि आपको ओवरऑल व्यू भी मिल जाए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो यार देखो, सबसे पहले तो होटल का नाम है जिसमें हम स्टे कर रहे हैं, दी Ganesha Inn होटल। ये आपको मेन रोड पे ही मिल जाएगा। ये सबसे अच्छी बात है कि जो Rishikesh है उसकी मेन रोड पे आपको ये वाला होटल मिल जाएगा। नियर बाय मार्केट्स बहुत अच्छी हैं, सारी एमिनिटीज़ आपको मिलेंगी होटल में भी और बाहर भी। आप अपने अकॉर्डिंग एक्सप्लोर कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो कि आपको क्या करना है। फॉर एग्जांपल रेस्टोरेंट्स आप चूज़ कर सकते हो, यहाँ खाना है यहाँ खाओ। बहुत अच्छा मेन्यू है, काफ़ी अच्छा टेस्ट है, because जब हम आए थे तो हमने भी टेस्ट किया था। एंड डिनर हमने बाहर से किया वहाँ, क्योंकि हम घूमने चले गए थे तो बाहर ही खा के आए। वहाँ का खाना भी बहुत टेस्टी है, जस्ट होटल से दो शॉप छोड़ के है। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाने वाले हैं। तो Ganesha Inn नोट कर लो, यहाँ पे हम स्टे कर रहे हैं। एंड जो रूम का फेयर हमें पड़ा है वो पड़ा है five thousand rupees per night. तो इसमें टैक्स इंक्लूडेड है और ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है। ब्रेकफास्ट का रिव्यू अभी तक मैं नहीं शूट कर पाई क्योंकि कल होगा, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी, लेकिन सबसे पहले रूम देख लेते हैं एक बारी।
तो this is the entrance and उसके बाद यहाँ पे आपको एक ये लॉन्ग सा सोफ़ा मिल जाएगा। ये किस लिए है ये भी मैं आपको बताऊंगी। एंड uh, यहाँ पे एक ये टेबल है and then this is a chair. इस चेयर पे बस मुझे एक ही चीज़ थोड़ी सी ख़राब लगी कि यहाँ पे ऐसे किसी ने जला दिया है ऑलरेडी। सो बट अच्छी है, काफ़ी कॉम्फी है। तो इसके साथ आपको यहाँ एक स्टूल मिलेगा एंड यहाँ पे बैठ के आप अपना चाय वाय एंजॉय कर सकते हो। और एक चीज़ एंजॉय कर सकते हो जो अभी नहीं दिखा सकती, सुबह दिखाऊंगी क्योंकि अभी पता नहीं चलेगा, बट जितना दिख रहा है उतना देख लो। सी, ये जो पूरा आपको दिख रहा है ना, this is a river view. Ganga नदी का पूरा यहाँ पे व्यू आपको मिलेगा। तो सुबह मैं आपको दिखाऊंगी, रात का नज़ारा कुछ इस तरीके का है। तो ये वाला सोफ़ा पे ना सबसे ज़्यादा बढ़िया चीज़ यही है, ठंडी ठंडी हवा एंजॉय करो। रात को बंद कर देते हैं वरना मच्छर घुस जाएंगे यहाँ पे। So this is the area जहाँ पे आप अपना चाय कॉफ़ी एंजॉय कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक मिरर है, यहाँ पे आप आराम से रेडी हो सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे छोटू सा एक डस्टबिन दिया हुआ है जहाँ पे आप अपना सामान डाल सकते हो फालतू का। यहाँ मेरा बैग ऐसे ही खुला पड़ा है because अभी हमने चेंज करना है। एंड यहाँ पे आपको काफ़ी सारा स्पेस मिल जाएगा, काफ़ी स्पेशियस है। यहाँ पे आप ये, जैसे मेरा ये बड़ा वाला बैग है, आप अपना लगेज यहाँ पे आराम से रख सकते हो। ये आपको पूरा टेबल मिलेगा, वाईफाई वगैरह सब कुछ आपको मिल जाएगा, रिसेप्शन का नंबर वगैरह सारी चीज़ें, सारी इन्फो पहले से इन्होंने प्रोवाइड की हुई है। अच्छी चीज़ है ये। एंड यहाँ पे चाय कॉफ़ी आप सुबह चाहो तो बना सकते हो अपने आप, जो मैंने अभी नहीं बनाई है, सुबह बनाऊंगी।
सो, ये चीज़ मस्त है। एंड मिनी फ्रिज है यहाँ पे, कुछ रखना चाहो तो। देन यहाँ पे आपको एक कबर्ड मिलेगी जो कि पूरी खाली है बिकॉज हमने तो कबर्ड में कुछ भी नहीं रखा। And the best part is this locker, यहाँ पे आप अपने एसेंशियल्स को लॉक कर सकते हो। हैंगर्स भी अवेलेबल हैं। सो ओवरऑल रूम ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, आपकी सारी चीज़ें ना बहुत सेफ्टी के साथ यहाँ पे आ जाएंगी। Then this is the washroom. थोड़ा सा जो दिक्कत पॉइंट मैं कह रही हूँ ना वो इधर की तरफ ही है, वो मैं आपको बताऊंगी अभी, लेकिन पहले आप बेड देख लो और गोलू को देख लो। नोनी कैसा लग रहा है आपको?
अच्छा लग रहा है।
बट बहुत थक चुका है बेचारा गाड़ी चला चला के घूम घूम के। So has the menu, okay. Then यहाँ रिमोट है एसी का। सो ये है बेड, काफ़ी अच्छा है ये भी। एंड ऐसे दो टाल मिलेंगे, एक ये रहा एक वो रहा। सो काफ़ी कॉम्फी है, ये भी मस्त है। यहाँ पे आपका जो भी नंबर वगैरह डायल करना है आपको रेस्टोरेंट वगैरह के लिए ये है। एंड यहाँ पे भी नीचे स्पेस है। सो यहाँ पे काफ़ी सारा स्पेस है। ओवरऑल इंटीरियर भी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। तो मुझे तो रूम बहुत पसंद आया। And the best part is this, जो सुबह आपको देखने को मिलेगा व्यू बहुत ही सुंदर है। मैं समझ रही हूँ
फाइव थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से थोड़ा सा आपको कॉस्टली लग सकता है, लेकिन जब सुबह आप यहाँ का व्यू देखोगे ना तो समझ जाओगे कि पैसे किस चीज़ के हैं। ठीक है, जो नॉन रिवर व्यू वाला होटल है, होटल नहीं रूम है, वो इन्होंने बताया था फोर थाउजेंड रुपीज़ पर नाइट का। उसमें सब कुछ इंक्लूडेड था, ब्रेकफास्ट कॉम्प्लीमेंट्री था, जीएसटी वगैरह सब इंक्लूडेड था। लेकिन रिवर व्यू वाला फाइव के का था। तो आई गेस प्राइसेस ऊपर नीचे होते रहते होंगे सीजन के हिसाब से। अभी जो चल रहा है वो यही है। तो चलो देखते हैं problematic part.
So guys this is the washroom. Hotel की क्वालिटी के अकॉर्डिंग मुझे वॉशरूम उतना अच्छा नहीं लगा। एक तो बहुत ही छोटा सा है, आप देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा छोटा सा है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे नहाने का एरिया है, यहाँ पे इन्होंने पियर्स और डव दिया हुआ है, शॉवर भी है, ऑल दो गीज़र भी है। सो एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ है। बट जितना ज़्यादा मतलब होटल ओवरऑल जितना ज़्यादा सुंदर है और जितना ज़्यादा सुंदर रूम है ना, उतना ज़्यादा मुझे नहीं लगी क्वालिटी।
तो गाइस थोड़ा सा इनको बस इसी चीज़ पे वर्क करने की ज़रूरत है। बाकी ओवरऑल इनकी प्रॉपर्टी बहुत अच्छी है, ओवरऑल इनकी सर्विसेज बहुत अच्छी हैं, बिकॉज जब जब हम कॉल करते हैं इमीडिएटली सर्विस वाले रूम सर्विस आ जाते हैं। और साथ में रेस्टोरेंट का खाना बहुत टेस्टी है, बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग। तो ब्रेकफास्ट का सुबह मैं रिव्यू जब शूट करूँगी तब बता दूँगी। एंड एक चीज़ और है कि हमारा ना पहले प्लान था यहाँ पर दो दिन रुकने का, लेकिन ओवरऑल चीज़ें हमने कवर कर ली हैं आज, और कल हमारे दो तीन पॉइंट्स बचे हैं उनको हम कवर करेंगे। तो हम लोग एक ही दिन में चले जाएंगे वापस आई गेस। तो कल का जो भी व्लॉग है वो देखना मत भूलना, बिकॉज उसके अंदर मैं आपको सारे जो भी साइट सीइंग पॉइंट्स हैं वो दिखाने वाली हूँ। रूम कैसा लगा ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, एंड अपनी चॉइस में इसको ज़रूर रख सकते हो, बिकॉज यार लिटरली इनकी सर्विसेज बहुत ज़्यादा अच्छी हैं ओवरऑल, एंड काफ़ी अच्छा स्टाफ है, स्टाफ भी काफ़ी कॉर्डियल है। सो मैं तो रिकमेंड करूँगी इस होटल को, आप ज़रूर से आओ अगर ऋषिकेश आ रहे हो, यहाँ पे रुको, रिवर व्यू वाला रूम ही लेना, बिकॉज नॉर्मल रूम में वो मज़ा नहीं आता। ठीक है, थोड़ा सा प्राइस ऊपर है बट स्टिल। एंड हाँ, इनके पास ना एक चीज़ और है, ये देखो, इनका स्पा, ठीक है। तो इनका अपना स्पा है, तो यहाँ पे आपको स्पा सर्विसेज भी मिल जाएंगी, जिसमें अगर आप फुट मसाज या बैक मसाज लेते हो तो फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड है दोनों का ही, और थर्टी फाइव मिनट्स तक आपको मिल जाएगी। साथ में ये रहा इनका पूरा का पूरा स्पा का अच्छा खासा स्ट्रक्चर, तो यहाँ से आप देख सकते हो। आपको अगर स्पा के मज़े लेना है तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ऋषिकेश में कुछ कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हैं, जैसे आश्रम्स बहुत अच्छे हैं यहाँ पे, योगा के लिए बहुत, योगा जिनको पसंद है उनके लिए तो बहुत ही अच्छी जगह है ये। इतने सारे टूरिस्ट देखे ना मैंने जो बाहर से अब्रॉड से हैं और स्पेशली योगा के लिए यहाँ पे आए हैं। फूड अच्छा है सारा, ट्रैवल के लिए बहुत अच्छी एमिनिटीज़ हैं, आप स्कूटी हायर कर सकते हो, आराम से घूम सकते हो, सो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पूरे होटल का जो शॉर्ट वीडियो आएगा वो भी चैनल पे आ जाएगा, ताकि आपको ओवरऑल होटल का आइडिया लग जाए। तो बने रहना, stay tuned. Thank you so much for watching, मिलेंगे बहुत जल्द, बाय।
बाय बोलने के बाद फिर से एक बार आई हूँ, लेकिन सॉरी फॉर that, but मुझे आपको ये रिवर व्यू के बारे में बताना था जो मैंने पहले मेंशन किया था कि यहाँ पे स्पेशल क्या चीज़ है। तो यही है कि रूम से आपको पूरा रिवर व्यू मिलता है, हिल्स का व्यू मिलता है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत नज़ारा। दिन में आपको अलग देखने को मिलेगा, रात में अलग। So stay tuned, bye enjoy.